Hello friends, welcome back to my YouTube channel J to Z kitchen. आज हम बनाने वाले हैं egg masala curry बिल्कुल डिफरेंट वे में। तो आप देखकर ही समझ सकते हैं बिल्कुल डिफरेंट बना हुआ है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को देखने के लिए आप पूरे एंड तक बने रहें। साथ ही मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो आइए देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। सबसे पहले हमने लिया है एक कढ़ाई, उसमें मैंने ऐड कर लिया पानी। पानी में मैं ऐड कर रही हूँ सारे अंडे। तो मैंने इसमें टोटल बारह अंडे लिए हैं। इसके ऊपर से मैं थोड़ा थोड़ा नमक ऐड कर दे रही हूँ ताकि जो अंडा है वो फटेगा नहीं। तो जैसे ही इसमें हाई फ्लेम पे एक बॉयल आ जाएगा, इसके बाद हम इसमें मटर ऐड कर देंगे और मटर को भी हम पाँच से सात मिनट तक बॉयल कर लेंगे। तो बस हमारा एग जैसे ही बॉयल हो जाएगा, हम इसे फटाफट से निकाल कर ठंडे पानी में तुरंत ऐड कर देंगे। इससे जो है अंडा बहुत ही इजीली इसका छिलका निकल जाता है। तो ये देख सकते हैं, तो सारे छिलके हमने निकाल लिए हैं। इसके ऊपर से मैं जो है लंबा लंबा सा इस तरह से कट लगा ले रही हूँ। ये देखिए, बस इसी तरह से कट लगाना है। फिर से हमने कढ़ाई में लिया है ऑयल। ऑयल को मैंने बहुत ही ज़्यादा हीट कर लिया है और इसमें मैंने ऐड कर दिया है अंडे को। अंडे को हम हाई फ्लेम पे ही इसे फ्राई कर लेंगे। जैसे ये फ्राई हो जाएगा हम इसे निकाल लेंगे और इस ऑयल को हम अच्छी तरह से साफ कर लेंगे। इसके बाद हम इसी ऑयल में जो है गरम मसाले ऐड कर देंगे, जिसमें मैंने लिया तेज़पत्ता, हरी दो हरी इलायची, एक बड़ी इलायची, दालचीनी का टुकड़ा, आधा चम्मच जीरा। इसके साथ ही मैंने चार लाल मिर्ची ऐड कर दी है। इन सबको हमने जो है थोड़ा सा तड़क लगा लिया है। इसके बाद हमने इसमें ऐड कर दिया है दो बड़े साइज़ का स्लाइस किया हुआ प्याज और इसी जो है हमने इसमें फ्राई कर लेना है। फ्रेंड्स, इसे मैंने जो है हाई फ्लेम पे ही फ्राई किया है, तो इसे फटाफट से हम फ्राई कर लेंगे। तो ये देख सकते हैं जो प्याज है वो हमारा फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें जो है मसाले ऐड कर देंगे। तो मसाले में मैंने लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट और उसमें मैंने ज़ीरा और काली मिर्च को जो है पीस कर ले लिया था, तो इसे इसमें इसके साथ ही ऐड कर लिया है। इसके साथ हम इसमें ऐड कर देंगे तीन लाल टमाटर का जो है प्योरी बना लिया है, उसको मैंने इसमें ऐड कर लिया है। इसके साथ ही मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी का पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर लिया है। इन सबको जो है हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके मसाले को बहुत ही अच्छी तरह से हाई फ्लेम पे ही हम इसे भून लेंगे। मसाला जैसे ही भुन जाएगा हम इसमें ऐड कर देंगे हरे टमाटर, जिसे हमने बॉईल करके रखा हुआ है।
इसे इसके साथ एक से दो मिनट तक भून लेंगे। ये देख सकते हैं मसाला कितना अच्छी तरह से भून चुका है। अब हम इसमें जो है अंडे को ऐड कर लेंगे और अंडे को एक मिनट तक मसाले के साथ बिल्कुल हल्के हाथ से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। इसके साथ हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। पानी हमने ग्रेवी की थिकनेस के अकॉर्डिंग रख लेना है। तो ये देख सकते हैं, इसे हमने हाई फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक बॉईल कर लिया है। अब हमारा egg masala जो है वो बनके हो चुका है रेडी। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना अट्रैक्टिव दिख रहा है। तो बस इसे हम फटाफट से सर्व कर लेते हैं। फ्रेंड्स, इस तरह से egg masala curry बनाकर आप किसी को सर्व करेंगे, गेस्ट को या फिर फैमिली मेंबर में, तो ये कुछ डिफरेंट तरीके का लगेगा और देखने में भी अच्छा लग रहा है और खाने वालों को भी खाने में बहुत ही मज़ा आएगा। आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो आयो फ्रेंड्स, मेरा वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। बाय।